मेश राशी और तुला अनुकूलता मेश और तुला राशी के लोग अपने संबंधों में एक दूसरे के प्रती एक मजबूत आकर्शन महसूस करते हैं मेश फायर साइन है और तुला एर एलिमेट को रिप्रेजेंट करती है इसलिए दोनों के बीच प्रेम अच्छा पनप सकता है मेश को तुला का शांत रहना पसंदाता है तुला भी मेश के नेतरित्व को स्वीकार कर लेते हैं मेश का फन लविंग नेचर तुला को पसंदाता है वही तुला का तारीफ करने का अंदाज मेश को बेहत प्रिय रहता है यह बात दोनों के बीच मजबूत प्रेम को बना सकती है मेश और तुला की जोड़ी के फायदे मेश और तुला की जोड़ी के संबंध में भावनात्मक आकरशन मजबूत होना चाहिए मेश किसी भी निर्नय से पहले सोचता नहीं जबकि तुला निर्नय लेने से पहले उसके दोनों पक्षों को तॉलता है तुला दूसरों के विचारों का सम्मान करता है जबकि मेश जातक अपने मत पर द्रिढ रहता है मेश एनर्जेटिक है और तुला बैलेंस्ड है मेश की एनर्जी को तुला बैलेंस करने का काम करता है मेश हमेशा तुला को कुछ नया करने को प्रेरित करते है यह बात तुला को पसंद आती है मेश के गुसे को तुला के लोग नियंतर्ण में कर लेते हैं और तुरंट जवाब भी नहीं देते हैं इससे मेश का गुस्सा शांथ हो जाता है मेश और तुला की जोडी के नुकसान तुला के लोगों का दिमाग बहुत चंचल होता है जो हमेशा नई संभावनाओं की तलाश में रहता है जबकि मेश जातक हमेशा आवेगी होते हैं और तुला के द्वारा तयार की गई परिस्थितियों के साथ सामंजस्य बिठाने में मुश्किल महसूस करते हैं दोनों का नेचर बेहद अलग है जो उनके रिष्टे को नुकसान पहुँचा सकता है मेश किसी भी बात का तुरंट डिसीजन ले लेते हैं और तुला किसी डिसीजन पर पहुँच नहीं पाते हैं मेश राशी के लोग तुला के बैलंस्ट नेचर को समझने में थोड़ी मुश्किल पाते हैं मेश और तुला वैवाहिक अनुकूलता मेश और तुला की जोड़ी के बीच वैवाहिक अनुकूलता बहुत रोमांटिक और दिल्चस्प हो सकती है कभी कभी तुला जातक अपनी बदलती मनोजशा के कारण अपना मूर खराब कर सकते हैं वही मेश जातक भी अपने कठोर व्यवहार के कारण उन्हें परिशान कर सकते हैं कभी कभी मेश और तुला संबंध लंबे समय तक नहीं टिकते हैं तो इसका कारण दोनों की गैर जिम्मेदारी हो सकती है हालांकि दोनों एक दूसरे को देखते ही प्रेम में पढ़ जाते हैं यह सब कुछ बहुत अचानक होता है जो उन्हें पसंदाता है तुला बेहद रोमांटिक होते हैं और मेश को उनके रोमास करने का तरीका पसंदाता है यही बात उनके वैवाहिक संबन्धों को जीवित और रोमांचक बनाये रखती है मेश और तुला सिक्सूल अनुकूलता आईए जानते हैं कि क्या मेश और तुला के जातक रोमास और कामुकता के स्तर पर भी एक दूसरे की वांचित जरूरतें पूरी कर सकते हैं बेड़ पर मेश और तुला के बीच इंटी मेसी का स्तर बहुत अधिक हो सकता है मेश और तुला के बीच सिक्स्वर रिलेशन उनके रिष्टे को इमोशनली और मजबूत बनाता है इन मेश और तुला दोनों के बीच रोमास भरपूर होता है उनकी बेडरूम एक्टिविटी उन्हें और करीब लाती है मेश के लोग प्रैक्टिकल होते हैं और नई-नई चीजे करना पसंद करते हैं तुला के लोगों को उनका यह अंदास पसंद आता है मेश और तुला के संबंध बैलेंस्ड नजर आते हैं उनकी जोडी वास्तव में एक सफल जोडी हो सकती है वे एक ऐसे कपल हो सकते हैं जो भीड से अलग नजर आएं यदि चीजें अच्छी तरह से काम करती हैं तो उनका रिष्टा कुछ रोमाचक जोडियों में से एक हो सकता है मेश और तुला के बीच का संबंध केवल तभी सफल हो सकता है जब दोनों एक दूसरे के मतभेदों के प्रती खुले विचार रखते हो और एक दूसरे को प्रॉपर स्पेस भी देते हो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो माइ नेक्स्ट निउस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें को सिर्णव स्वाद में झाल झाल झाल